अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, यहाँ पे भी सब ठीक ठाक हैं। और आज मैं आपके साथ ना special iftar का व्लॉग शेयर करने वाली हूँ। और ये special iftar किस लिए हम कर रहे हैं, इसके तीन रीजंस हैं। एक तो ये कि आज बच्चों का रिज़ल्ट आया और माशाल्लाह से तीनों बच्चों का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आया। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, इन्हें हमें लाजमी जो है ना सेलिब्रेट करना चाहिए, उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। और सेकंड रीज़न ये कि आज फ्राइडे है तो मैंने सोचा है कि एवरी फ्राइडे को ना हम अच्छे से एहतमाम के साथ इफ्तार करेंगे और वैसे हम जो है ना सिंपल इफ्तार ही करेंगे। और थर्ड रीज़न ये है कि कल पहला रोज़ा था और कुछ रीज़न्स की वजह से ज़्यादा अहतमाम मैं नहीं कर सकी, वो भी अभी आपको बताती हूँ क्यों। तो चलें अभी किचन में चलते हैं और सारा जो काम है वो शुरू करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं कबाब बनाऊंगी। ये कीमा मैंने फ्रीज़ करके रखा था चिकन का, तो अभी डीफ्रोस्ट हो गया। इससे मैं बनाती हूँ कबाब और फिर आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट क्या बनाना है। मैंने ज़रा डिफरेंट स्टाइल के कबाब बनाए थे इस बार और बहुत मज़े के बने थे, तो मैं आपके साथ भी जल्दी से रेसिपी शेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले तो शिमला मिर्च लेनी है, इसको हम चॉपर में चॉप कर लेंगे अच्छे से और प्याज भी चॉप कर लेंगे। साथ में मेरे पास तीन हरी मिर्चें हैं, इतनी तीखी नहीं होती यहाँ पे, इसलिए मैंने तीन लिए हैं, बाकी आप अपने टेस्ट के हिसाब से देख लीजिएगा। इसमें मैं लाल मिर्चें बिल्कुल भी ऐड नहीं करूँगी, तो हरी मिर्चें होनी चाहिए वैसे। तो बस इसको अच्छे से चॉप करने के बाद हम स्क्वीज़ कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ना सब्जियों में और ना ही कीमे में। तो कीमा मैंने स्ट्रेनर में रखा था इसलिए, ताकि पानी अच्छे से निकल जाए। शुक्र है इस बार मैंने रेसिपी रिकॉर्ड कर ली थी, वरना अक्सर जब मैं कोई एक्सपेरिमेंट करूँ ना तो मैं रिकॉर्ड नहीं करती हूँ। जब सेकंड टाइम पे वो चीज़ बनाऊँ और अच्छी बन जाए तो फिर ही आपके साथ शेयर करती हूँ। खैर यहाँ कीमे में मैंने सारे बेसिक स्पाइसेस ऐड किए थे थोड़े से, और लाल मिर्च इसमें ऐड नहीं की थी क्योंकि शान का जो सीख कबाब मसाला होता है ना वो मैं इसमें ऐड करूँगी। एक टेबल स्पून भर के आप ऐड कर दें इसके अंदर फ्लेवर के लिए। और उसमें भी लाल मिर्च होती है थोड़ी सी, बाकी काली मिर्च भी थी और हरी मिर्चें भी थी, तो मैंने सोचा काफ़ी हो जाएगा। वैसे भी मैं नहीं चाह रही थी कि ज़्यादा स्पाइसी हो। इसे अच्छे से मिक्स करके ना एटलीस्ट एक घंटे के लिए साइड पे रख देंगे और फिर से कबाब बनाएंगे। और इतनी देर में हम बाकी सब चीज़ें तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ पैटीज़। ये मैंने पहले से तैयार करके रखे थे, इसके अंदर आलू की फीलिंग है। तो ऊपर से मैं एग की कोटिंग कर रही हूँ ताकि अच्छा सा कलर आए, और ऊपर से गार्निश भी करेंगे इसको। तो सेसमी सीड और इटालियन हर्ब्स जो होते हैं ना, उससे मैंने इसको गार्निश कर लिया है। तो इसको मैं रखूँगी अवन में। अवन को मैंने पहले से प्री हीट कर लिया हुआ है। अच्छा, पहले रोज़े पे ना मैंने सोचा था कि एहतमाम करूँगी जैसे हर साल हम करते हैं, और I think सभी लोग करते हैं क्योंकि एक साल के बाद आता है रमज़ान, तो सब एक्साइटेड होते हैं और पहला इफ्तार जो है वो सब एहतमाम से करते हैं। तो खैर मैंने भी कुछ चीज़ें प्रिपेयर की थी और सोचा ये था कि अच्छे से जो ना टेबल फुल कर दूँगी, सब खुश हो जाएंगे। लेकिन हुआ ये कि कुछ चीज़ें थी जो मिसिंग थी। मैंने एक्चुअली जाना था अपने हस्बैंड के साथ ग्रॉसरी के लिए रमज़ान से एक दिन पहले, लेकिन वो बिज़ी थे तो मैंने सोचा कोई नहीं, मैं डिलीवरी करा लूँगी घर पे। तो अक्सर ऐसा होता है कि वॉलमार्ट से मैं ऑर्डर करूँ ना तो सेम डे वो डिलीवरी कर देते हैं टाइम पे, लेकिन इस बार तो डिले हो गई डिलीवरी और पूरे इफ्तार के टाइम पे उन्होंने ना डिलीवर किया। तो ज़ाहिर है चीज़ें फिर मेरी जो है वो इनकम्प्लीट रह गई थी। तो सिंपली हमने कल का रोज़ा इफ्तार किया था और इसीलिए मैंने सोचा था कि आज का रोज़ा जो है ना वो अच्छे से एहतमाम के साथ इफ्तार कराऊंगी ताकि सबको जो शिकायत है ना वो दूर हो जाए। फिर आज बच्चों का रिज़ल्ट भी आ गया इतना अच्छा और जुमे के दिन की बरकत भी थी, तो माशाल्लाह से हर चीज़ बहुत अच्छे से हो गई, टाइम पे सब चीज़ें तैयार भी हो गई और मज़े की बनी थी सब चीज़ें। मैं साथ साथ टाइम भी चेक कर रही थी कि कहीं लेट ना हो जाए और जल्दी जल्दी में ना समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या करें। फ्रूट चाट तो मैं इतने अरसे के बाद बना रही थी, समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा फ्रूट मैं पहले कट करूं। आपने नोटिस भी किया होगा, पहले मैंने बनाना उठाया, फिर मैंने एप्पल उठाया, तो ग्रेप्स पहले कट किए। वैसे मैं ऐसा करती हूँ कि जो चीज़ें ख़राब नहीं होने वाली होती जैसे ग्रेप्स, स्ट्रॉबेरीज़, ये चीज़ें मैं पहले कट करती हूँ और बाद में एंड में जो है ना बनाना और एप्पल वगैरह वो चीज़ें कट करती हूँ। फिर तीन चार रोज़े गुजर जाते हैं ना तो आपकी स्पीड बन जाती है, प्रैक्टिस हो जाती है, तो आप अच्छे से जल्दी से हर काम कर लेते हैं। वैसे अभी भी मैंने माशाल्लाह से Aik ghante main हर चीज़ प्रिपेयर कर ली थी क्योंकि कैमरा वगैरह उसकी सेटिंग करने में भी टाइम लगता है। तो टोटल मैंने वन एंड हाफ़ आवर लगाया था किचन में। मैं फाइव थर्टी गई थी किचन में और सेवन ओ क्लॉक पर ना टेबल जो है वो ऑलमोस्ट रेडी थी। यहाँ पे ना अभी सेवन फोर्टीन पे मगरिब की अज़ान होती है, तो कोशिश यही होगी कि सात बजे तक हर चीज़ रेडी हो ताकि दुआ मांगने का भी टाइम मिले बाद में। अच्छा, फ्रूट चाट को ना मैं सिंपल ही रखती हूँ, इसके अंदर बस फ्रेश जूस ऐड करती हूँ और हल्का सा ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करती हूँ फ्लेवर के लिए। इसके अलावा चीनी और स्पाइसेस वगैरह बिल्कुल भी ऐड नहीं करती हूँ। कोशिश यही होती है कि जो भी चीज़ मैं बनाऊँ ना उसमें मसाले मैं हल्के ही रखूँ ताकि बाद में फिर हेल्थ इश्यूज़ ना हो। इस बार मैं ये ट्रे यूज़ कर रही हूँ ताकि ज़्यादा बर्तन मैले ना हो और मुझे बाद में धोने ना हो। तो इसको मैं जल्दी से वॉश करके तो किचन टॉवल से ड्राई कर लूँगी और इसी में ही हर चीज़ को प्रिपेयर करूँगी, क्योंकि इफ्तार तो हम सब जल्दी से तैयार कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो इतने सारे बर्तन इकट्ठे हो जाते हैं किचन में, उनको संभालना रखना, उस सब में अच्छा खासा टाइम लग जाता है। तो कोशिश यही है कि इस बार हर चीज़ को जो है ना तरीके से करूँ ताकि बाद में ज़्यादा काम ना करना पड़े और टाइम से वो। वैसे भी इफ्तार के बाद ना दिल नहीं करता कोई भी काम करने को, और मैं तो कहती हूँ अल्लाह ताला की तरफ से कोई ख़ास मदद आती है जो हम सब ख़वातीन इस टाइम पे ना जल्दी जल्दी से हर काम कर लेती हैं और टेबल जो है वो तैयार कर देती हैं, वरना नॉर्मल डेज़ में हम इतनी जल्दी सारे काम नहीं कर सकते। यहाँ पे दही बड़े भी तैयार हो गए हैं जो कि मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाए थे। और अब मैं बना रही हूँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि नाइन्टी परसेंट लोग तो इग्नोर करते हैं। इफ्तार टेबल पर हर चीज़ होती है लेकिन ये चीज़ जो है ना मिसिंग होती है। तो मैं यहाँ पर सैलड बना रही हूँ और बच्चे जो है ना वो इफ्तार की टेबल सेट करें तो मैं उनको इंस्ट्रक्शंस दे रही थी साथ साथ कि ऐसे करो ऐसे करो। अमान और आयतल को देख के ना अली भी बार बार मुझसे कह रहा था कि मुझे भी कोई काम बताएं, मैंने भी हेल्प करनी है। तो बच्चों को मैं साथ ही इन्वॉल्व रखती हूँ, इस तरह से इनका इंटरेस्ट भी डेवलप होता है और ये ख़ुद से क्वेश्चंस पूछते हैं मुझसे। तो अली के ना मैं कुछ क्लिप्स लूँगी इंशाल्लाह कमिंग व्लॉग्स में, बहुत मज़े मज़े की बातें करता है माशाल्लाह।
मेरी अम्मी तो बल्कि स्पेशली फ़ोन करके कहती हैं कि अली की बातें बताओ, और अक्सर मैं भूल जाती हूँ तो वो कहती हैं कि लिख लिया करो। खैर, यहाँ बातों बातों में सैलड भी तैयार हो गई है। तो जो भी सीजनल आपके पास सब्जियाँ हों वो ज़रूर रखा करें टेबल पे, क्योंकि टेबल पे जब चीज़ें होती हैं ना तो आपका दिल भी करता है खाने को, और बच्चों को भी फोर्सफुली कहा करें कि वो साथ साथ ये भी खाएं। अच्छा, ये ट्रे वाला आइडिया ना काफ़ी यूज़फुल है, क्योंकि किचन काउंटर भी इससे गंदा नहीं होता और आपके बर्तन भी ज़्यादा मैले नहीं होते। यहाँ पे बच्चे जो हैं वो लगे हुए हैं टेबल को सेट करने में। तो बस अब इफ्तार का टाइम करीब आ रहा है, तो हमने जो चीज़ें फ्राई करनी हैं वो भी हम कर लेते हैं जल्दी से। पैन में मैं रोल बना रही हूँ क्योंकि इन्हें फ्राई नहीं करना, बस वन टीस्पून ऑयल लिया था मैंने पैन में और उसी में ही ये कुक हो जाएंगे। और दूसरी साइड पे जो है ना मैं फ्राइंग करूँगी कढ़ाई में, और पैटीज़ यहाँ पे ऑलमोस्ट डन है, बस दस पंद्रह मिनट इन्हें और लगेंगे। पहले मैंने सोचा था पकौड़े बनाऊंगी, लेकिन उन्हें बनाने में टाइम लग जाता, इसलिए जो चीज़ें पहले से फ्रीज़ करके रखी थी मैंने वही सोचा कि फ़्राई कर लेती हूँ। तो डम्पलिंग बना रही हूँ मैं, जो मेरे स्टाइल के हैं। वैसे तो डम्पलिंग डिफरेंट होते हैं, लेकिन अली के लिए ना मैंने इनका नाम डम्पलिंग रख दिया है। यहाँ पे ये बॉक्स पैटीज़ बन रहे हैं जो कि आयतल अमान को काफ़ी पसंद है। तो आज एक्चुअली सबकी पसंद की चीज़ें बन रही हैं, इसलिए काफ़ी ज़्यादा आइटम्स हो गए थे माशाल्लाह से। फ्राइड आइटम्स मैंने दो रखे थे क्योंकि डम्पलिंग ना बिल्कुल छोटे से थे और क्वांटिटी भी मैं ज़्यादा नहीं बना रही हूँ चीज़ों की, तो बस मैंने सोचा कि चीज़ें जो है ना पूरी हो जाएं, ये ना हो कि किसी को कोई चीज़ चाहिए और वो ख़त्म हो जाए। आज ये इफ्तार ही हमारा डिनर था, तो हस्बैंड के लिए फ़िश भी मैंने साथ ही बना ली थी। और यहाँ पे ये कबाब बन रहे हैं जिसकी रेसिपी मैंने बिल्कुल स्टार्ट में आपको दिखाई थी। इस पर बस आ, हल्के से मैंने कट्स लगा दिए थे ताकि लुक इसकी अच्छी लगे। और बस जल्दी जल्दी में ये चीज़ें बन रही थी। आयतल ने ये क्लिप लिया था I think. और बस यहाँ पे अब इफ्तार की टेबल जो है वो सेट हो रही है। हम लोग अपनी टेबल तो सजा लेते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अपने नेबर्स का, अपने रिलेटिव्स का और उन लोगों का जो कभी किसी से कुछ मांगते नहीं हैं, उनका भी ज़रूर ख्याल रखा करें, क्योंकि रोज़ा सिर्फ भूखे प्यासे रहने का और शाम को मज़े से हर चीज़ खाने का नाम नहीं है। इसके पीछे जो असल मकसद है उसको पहचानें। वैसे कितना खूबसूरत है ना ये महीना कि हर चीज़ होते हुए, हर नेमत हमारे सामने होते हुए हम अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि अल्लाह को राज़ी कर सकें। और अल्लाह ने ख़ुद कहा है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ख़ुद इसकी जज़ा दूंगा। आजकल तो बस फ़ैशन ही बन गया रोज़ा ना रखने का, और लोग बड़े फ़ख्र से कह रहे होते हैं कि हमसे तो भूख बर्दाश्त ही नहीं होती तो हम रोज़ा नहीं रख सकते। अल्लाह हमें तौफ़ीक दे कि हम अच्छे तरीके से रोज़ा रखें और इस प्यारे महीने से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें, अल्लाह को राज़ी कर सकें। आमीन। यहाँ पे हमारे इफ्तार टेबल जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो गई है। और बस हल्का सा एक क्लिप लिया था मैंने, स्लो मोशन में आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि ये टाइम होता है दुआ मांगने का, दुआओं की कबूलियत का टाइम होता है, तो इसलिए इन्हें क्लिप्स बनाने में वेस्ट नहीं करना चाहिए। बस मैंने साइड पे रख दिया था कैमरा कि आपके साथ भी शेयर करूँगी। और बच्चे यहाँ पे दुआ मांग रहे हैं, इनको मैंने पहले से ही कहा हुआ है कि टीवी, टैबलेट ये सब चीज़ें जो ना एक घंटा पहले बंद कर देनी है इफ्तार से, और रूटीन इनकी थोड़ी चेंज कर दी है रमज़ान की वजह से। तो बस हमने बैठ के दुआ मांगी, मिल के रोज़ा इफ्तार किया माशाल्लाह से।
ये वाला क्लिप जो है ना ये नमाज़ के बाद का है, क्योंकि मैं सिर्फ खजूर खाती हूँ और एक गिलास पानी पीती हूँ, उसके बाद नमाज़ पढ़ लेती हूँ और फिर जो है ना थोड़ा सा और पानी पी के और फ्रूट चाट ले लेती हूँ, थोड़े से दही बड़े ले लेती हूँ और आहिस्ता आहिस्ता जो है ना फिर बाकी चीज़ें भी टेस्ट करती हूँ। एकदम से ना हर चीज़ खानी भी नहीं चाहिए, क्योंकि पूरे दिन की फास्टिंग होती है तो उसके बाद अचानक से आप हर चीज़ खाने लग जाएँ तो स्टमक अपसेट होता है। लेकिन लोग मैंने देखा है कि सब्र नहीं करते हैं, उन्हें बस होता है कि जल्दी जल्दी से जो ना हर चीज़ हमारे अंदर चली जाए। अच्छा, ये कबाब आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन इसका फ्लेवर जो है ना वो डिफरेंट सा मज़े का था, तो सबको ही अच्छे लगे थे। और बस अभी सब लोग खाना खा के जा चुके हैं और ये देखें काफ़ी चीज़ें बच भी गई थी, लेकिन मैं इनको वेस्ट नहीं करूँगी, ये मैं कल के लिए रख दूँगी, तो कल मुझे इफ़्तार वगैरह नहीं बनानी होगी इतनी, बस एक सिंपल डिश बनाऊँगी और इंशाल्लाह उसी से और इन सब चीज़ों के साथ ही हम इफ़्तार करेंगे। बर्तन मैंने मोस्टली डिस्पोजेबल ही यूज़ किए थे क्योंकि ज़्यादा चीज़ें थी ना, तो इसलिए मैंने कहा फिर काम बहुत ज़्यादा हो जाएगा बाद में। तो बस सबसे पहले जो डिस्पोजेबल बर्तन हैं वो साइड पे किए हैं मैंने, और जो दूसरे बर्तन हैं उनको मैं वॉश करने के लिए किचन में ले जाऊंगी, लेकिन बाद में वॉश करूंगी। तो यहाँ पे ना मैं सब चीज़ें समेट के उसके बाद फिर एक शिफ्ट लगाऊंगी, क्योंकि थोड़ा थोड़ा पोर्शंस में करके खाती हूँ मैं, एक साथ से नहीं खाया जाता मेरे से और ख़ुद खाना भी नहीं चाहती मैं। तो बस चीज़ें वगैरह सब उठा लूँगी और फिर थोड़ा रेस्ट करूँगी। अच्छा, इस टाइम अगर लेट जाओ ना तो बड़ी अच्छी नींद आती है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ अवॉइड करूँ क्योंकि इस टाइम सोना भी नहीं चाहिए और दूसरा ये कि एक्टिव रहना चाहिए। जो इतना कुछ हमने खाया होता है उसे हमें डाइजेस्ट भी करना होता है, तो जो भी काम वगैरह होते हैं वो जल्दी से निपटा के तो रात को एक ही बार सो जाएँ, वो ज़्यादा बेहतर है। फ्रूट चाट और दही बड़े तो मैंने फ्रिज में रख दिए थे और बाकी सब चीज़ें भी ना मैंने कवर करके तो फ्रिज में ही रख दी थी, क्योंकि अभी इसके बाद किसी ने भी नहीं खाना था, सबने फुल होके खाया था। और नेक्स्ट डे फिर ना मैं एयर फ्रायर में इन सब चीज़ों को, पैटीज़ वगैरह को गर्म कर लूँगी, तो ये बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं। केक भी तीन चार दिन तक जो है ना वो ख़राब नहीं होता, तो मैंने छोटे छोटे पीसेस ही कट करके रखे थे, बाकी और रखा हुआ था कंटेनर में, तो उसके साथ ही रख दूँगी केक भी। और यहाँ पे ये देखें, ये सैलड की प्लेट जो है ना वो सबसे ज़्यादा बची हुई है। बच्चों को वैसे दी थी मैंने, थोड़ी बहुत उन्होंने खाई है, लेकिन ज़्यादा फोर्स नहीं किया मैंने क्योंकि और भी काफ़ी चीज़ें थीं। तो बस मैं ही खाऊँगी बैठ के आराम से सैलड, साथ में अली ने जो बचाया था वो भी खा लूँगी। इफ़्तार में मोस्टली फ्राइड आइटम्स या फिर चटपटी चीज़ें ही खाई जाती हैं, लेकिन उसके साथ सैलड भी ज़रूर रखा करें ताकि बैलेंस हो जाए, क्योंकि सब्जियां वैसे तो खाई नहीं जाती हैं रमज़ान में और सहरी में तो बिल्कुल भी नहीं खाई जाती। तो यही एक टाइम होता है कि इफ़्तार की टेबल पे आप सैलड बना के रखें अच्छी सी और थोड़ी थोड़ी करके ही सही आप खा लें साथ साथ। इसी मैसेज के साथ मैं आज का व्लॉग एंड कर रही हूँ। I hope कि आपने आज का व्लॉग एंजॉय किया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपसे मिलूंगी बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।